चौकी नहीं, ये फसाना नहीं, बलकि हकीकत है और इस बात का दावा किसी दूसरे नहीं खुद दिव्या की मा मीता भारती ने किया है मीता भारती का दावा बिना किसी आधार के नहीं है आखिर दिव्या मरने के बाद एक दो पल नहीं, घंटे नहीं, बलकि सालों तक कैसे जिन्दा रही इस हकीकत पर कोई यकीन नहीं करेगा और करे भी तो कैसे क्योंकि उसे ना किसी ने देखा, ना सुना लेकिन मीता भारती का कहना है कि जब भी उन्हें सुबा जगना होता था तो दिव्या उन्हें सही वक्त पर जगाने आ जाती थी ये सिलसिला सालों तक चलता रहा आखिर क्या है इस दावे की हकीकत? आपको बता दे कि दिव्या अपनी मा के सपनों में आकर उन्हें हर ज़रूरी वक्त पर जगाया करती थी इतना ही नहीं, दिव्या के पती साजित की दूसरी पत्नी वर्धा से भी दिव्या कई बार सपने में मिल चुकी है लेकिन उनकी शादी की 6 साल बात दिव्या ने वर्धा से मिलना बंद कर दिया साजिन नाडिया वाला से दिव्या भारती की शादी 1992 में हुई थी और 5 अपरेल 1993 को महस 19 साल की उमर में रहस्तेमेई परिस्तितियों में उनकी मौत हो गई थी